दोस्तों, indian navy को दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन और बड़े आकार के नेवियों में से एक के रूप में देखा जाता है। पर दोस्तों, indian navy डिस्ट्रॉयरों के ताकत के मामले में chinese navy से काफी पीछे है। खाली दोस्तों, संख्या के मामले में ही indian navy इस क्षेत्र में पीछे नहीं है, बल्कि डिस्ट्रॉयरों के जो आकार और वजन है उसके मामले में भी indian navy काफी पीछे है। बेसिकली दोस्तों, indian navy के डिस्ट्रॉयरों की संख्या और चाइना, रशिया और अमेरिका जैसे नेवी के डिस्ट्रॉयरों की संख्या के साथ कंपेरिजन किया जाए तो भारत यहाँ पे कहीं पे नहीं ठहरता। इन देशों के पास जहाँ पे काफी अधिक संख्या में डिस्ट्रॉयर जैसे जहाज है तो वहीं पे भारत के पास केवल मात्र 11 जहाज है। ऊपर से दोस्तों, इन जहाजों के अगर वजन को कंपेयर किया जाए तो अमेरिका, रशिया और चाइना के जहाजों का वजन मतलब डिस्ट्रॉयरों का वजन जहां पे दस हजार टन या उससे अधिक है तो वहीं पे भारत के सबसे भारी भरकम जहाज असल में विशाखापट्टनम क्लास और कोलकाता क्लास के डिस्ट्रॉयर है, जो कि केवल मात्र सात हजार चार सौ टन का है। पर दोस्तों, अब इस मामले में शायद indian navy और पीछे ना रहे। हालांकि दोस्तों, संख्या के मामले में इन देशों का मुकाबला करने के लिए indian navy को शायद और थोड़ा समय लगे, लेकिन ऐसे डिस्ट्रॉयरों के वजन और आकार के मामले में शायद इन देशों को टक्कर देने के लिए भारत को और ज्यादा इंतजार करना ना पड़े, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक जल्द ही indian navy के एक नेक्स्ट जनरेशन के मेगा प्रोजेक्ट को लेकर रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी हो जाएगा, जो कि indian navy को भी दस हजार या उससे अधिक टन भारी जहाजों को अपने बेड़े में मतलब डिस्ट्रॉयरों को अपने बेड़े में शामिल करने में मदद करेगा। दोस्तों, यहाँ पे मैं जिस प्रोजेक्ट का बात कर रहा हूँ वो है project 18 या फिर कहे तो नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर प्रोजेक्ट। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जल्द ही इस प्रोजेक्ट को लेकर ऑफिशियली रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी कर दिया जाएगा। बेसिकली दोस्तों, ये जो खबर है ये इधर उधर से उड़ के नहीं आया है या फिर कोई अनकंफर्म खबर नहीं है, बल्कि मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि इस खबर के बारे में जानकारी असल में कोलकाता स्थित Garden Reach ship building and engineering के चेयरमैन और managing director commander P R Hari के तरफ से दिया गया है, जो कि पहले indian navy के कमांडर थे और दोस्तों रिटायर्ड होने के बाद अब उनके जिम्मे में Garden Reach ship building and engineering को हेड करना है। और उनके तरफ से हाल ही में एक इंटरव्यू में जानकारी दिया गया है कि जल्द ही इन नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर प्रोग्राम को लेकर गवर्नमेंट की तरफ से रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी किया जाएगा और संभावित ये साल 2026-27 तक जारी हो जाए। इवन उनके तरफ से ये भी बताया गया है कि ये जो नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर प्रोजेक्ट है ये फिलहाल स्टडी फेज में है, मतलब इसे लेके फिलहाल स्टडी किया जा रहा है और स्टडी कंप्लीट होने के बाद ही इस जहाज को किस तरीके से बनाया जाएगा, कैसा इसका क्षमता होगा, कौन कौन से टेक्नोलॉजी से लैस होगा, किस तरीके का हथियार इसमें इस्तेमाल होगा, उन सभी चीजों को निर्धारित करना संभव हो पाएगा। हालांकि दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये जो नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर प्रोजेक्ट है इसमें भारत के दो बड़े और महत्वपूर्ण शिपयार्ड की तरफ से काम किया जा सकता है, जिनमें एक तो कोलकाता के ये Garden Reach ship building and engineering है, तो वहीं पे दूसरा महाराष्ट्र के मजेगांव डॉकयार्ड लिमिटेड है। अब दोस्तों, इन दोनों शिपयार्ड के पास ही बड़े बड़े आकार के जहाजों को निर्माण करने का क्षमता है और कई दशकों से ये indian navy के लिए टेक्नोलॉजिकल एडवांस और बड़े आकार के जहाजों का निर्माण का काम कर रहा है। हालांकि दोस्तों, जहाज अभी भी स्टडी फेज में है, लेकिन पिछले साल इस जहाज को लेकर एक कॉन्सेप्चुअल वीडियो को जारी किया गया था, जिसमें काफी हद तक ऐसे जहाजों के बारे में जानकारी सामने आना संभव हो पाया है। दोस्तों, इस वीडियो में जिन खास चीजों के ऊपर ध्यान रखा गया था उनमें से एक था जहाजों में इस्तेमाल होने वाले वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम। बेसिकली दोस्तों, इन जहाजों में बताया जा रहा है कि मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए दो अलग अलग सेक्शन में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम को लगाया जाएगा, जिनमें एक सेक्शन तो जहाज के बाव में होगा, जबकि दूसरा सेक्शन असल में जहाज के एप्ट सेक्शन होगा। और दोस्तों, आपको जान के हैरानी होगा कि ये जो जहाज़ है, ये ऐसे 144 मतलब 144 वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को होल्ड करेगा। और दोस्तों, इस तरीके के किसी भी जहाज़ में इतने बड़े मात्रा में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम नहीं है। फ़िलहाल अमेरिका के सबसे बड़े जहाज़ हो या फिर चाइना के सबसे बड़े जहाज़ हो, कोई भी जहाज़ इतने बड़े मात्रा में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को होल्ड नहीं करता है। दोस्तों, जहाजों में वर्टिकल लॉन्चिंग सेक्शनों को जो दो सेक्शन में डिवाइड किया गया उनमें हर एक में फोर इंटू सिक्स कैटेगरी के टोटल तीन सेक्शन होगा मतलब हर एक जगह में बहत्तर मिसाइलों को तैनात किया जा सकेगा। और इन मिसाइलों में भारत की तरफ़ से निर्माण किया हुआ एंटीशिप और लैंड अटैक क्रूज मिसाइल के साथ साथ एयर डिफेंस मिसाइल भी होगा। इवन दोस्तों, दावा तो ये भी किया जा रहा है कि ये जो जहाज़ है, ये ब्रह्मोस टू जैसे हाइपरसोनिक मिसाइलों से भी लैस होगा और शायद भारत की तरफ़ से निर्माण किए जाने वाले जो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, वो भी इन्हीं जहाजों में तैनात हो। दोस्तों, जहाज़ के आकार को लेकर बताया जा रहा है कि ये indian navy का सबसे बड़े आकार के और सबसे भारी वज़न के डिस्ट्रॉयर होगा, जिसका वज़न करीबन तेरह हज़ार टन तक हो सकता है। मतलब दोस्तों, ये जहाज़ चाइना के टाइप 055 डिस्ट्रॉयरों के बराबर का होगा, लेकिन चाइना के इन जहाजों को अगर देखा जाए तो इसमें 112 वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम है। इवन अमेरिका के भी सबसे बड़े जहाज़ में एक वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम है। और उसके मुकाबले में भारत के जहाज़ में 144 अगर ऐसे लॉन्चिंग सिस्टम होता है तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि आने वाले समय में indian navy के जहाज़ के पास ही सबसे अधिक फायर पावर होगा। मतलब जिस मामले में भारत फ़िलहाल अमेरिका, चाइना, रशिया जैसे देशों से पीछे है, उस मामले में एक झटके में भारत इन सभी देशों को पार करते हुए आगे चला जाएगा। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे नेवी के ताकत को मज़बूत करने के लिए ये नेक्स्ट जनरेशन के डिस्ट्रॉयर को लेकर काम हो रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ़ अमेरिका से भारत अपने नेवी, एयरफोर्स और आर्मी तीनों को ही ताकतवर करने के लिए ड्रोनों के खरीदारी को भी लगभग संपूर्ण कर चुका है। यहाँ पे दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा अमेरिका का दौरा किया गया था, तब केवल मात्र भारत और अमेरिका के बीच में जेट इंजन को लेकर ही चर्चा नहीं हुआ था, बल्कि इंडियन आर्म फोर्सेस के तरफ़ से अमेरिका से करीबन 31 M Q nine B Reaper unmanned aerial व्हीकलों को खरीदने को लेकर भी बातों को रखा गया था। हालाँकि दोस्तों, इन ड्रोनों को बिक्री को लेकर लंबे समय से अमेरिका और भारत के बीच में बातचीत चल रहा था और इसमें काफ़ी उतार चढ़ाव भी आया। मतलब पहले तीस ड्रोनों को खरीदने का बात कहा गया, जबकि बाद में ये संख्या घट के अठारह हुआ और फिर बाद में अब ये संख्या बढ़ के थर्टी तक चला गया है। और दोस्तों, इन थर्टी ड्रोनों में बताया जा रहा है कि करीबन पंद्रह ड्रोन तो indian navy के लिए ही होगा, जबकि बाकी के सोलह ड्रोन में से आठ इंडियन आर्मी का और आठ इंडियन एयरफोर्स का होगा। और अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इन ड्रोनों के डील को लेकर दोनों देशों के बीच में जो समझौता है वो लगभग लगभग हस्ताक्षर होने के आखिरी दौर तक पहुँच चुका है। रिपोर्ट के मुताबिक इसे लेकर एक लेटर फॉर रिक्वेस्ट भी जारी कर दिया गया है और यूनाइटेड स्टेट गवर्नमेंट की तरफ़ से ऑलरेडी ड्रोनों को बेचने को लेकर जनरल एटॉमिक को परमिशन दे दिया गया है। हालाँकि दोस्तों, आशा किया जा रहा है कि प्रेसिडेंट जो बाइडेन जो जी मीटिंग के लिए भारत के दौरे पे आए हैं। शायद उसी दौरे के दरमियान भारत और अमेरिका के बीच में कुछ जो महत्वपूर्ण डिफेंस डीलों के ऊपर हस्ताक्षर होगा, उनमें M Q nine Reaper unmanned aerial vehicle के डील भी शामिल हो। और साथ ही साथ ये भी आशा किया जा रहा है कि अमेरिका और भारत के बीच में जो एफ फोर वन फोर इंजनों को लेके बातचीत चल रहा है, उसका भी फाइनल डील के ऊपर हस्ताक्षर इसी दौरे के दरमियान हो जाए। दोस्तों, यहाँ पे आपकी जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि जो इकतीस ड्रोनों को भारत के द्वारा खरीदा जा रहा है, इसके लिए भारत को करीब करीब three thousand seventy two million dollar खर्चा करना पड़ रहा है। वहीं पे दोस्तों, अमेरिका के तरफ से ये भी जानकारी दिया जा रहा है कि भारत को ये जो ड्रोन अमेरिका बेच रहा है, ये किसी भी देश को बेचे गए ड्रोनों के मुकाबले में अधिक सस्ते प्राइस में बेचा जा रहा है। जबकि दोस्तों, वहीं पे इन ड्रोनों के डील में एक टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेके भी या फिर कहे तो इंडिजीनियस कंटेंट को इस्तेमाल करने को लेके भी बात रखा गया है, जिनमें भारत असल में 15 से 20 परसेंट इंडिजीनियस कंटेंट को चाहता है, तो वहीं पे जनरल इलेक्ट्रिक की तरफ से 8 से 9 परसेंट को लेके ऑफर रखा गया है, नेगोशिएशन किया जा रहा है। बेसिकली भारत चाहता है कि इन ड्रोनों के कई सारे जो कंपोनेंट है वो भारत में ही कुछ प्राइवेट कंपनी और कुछ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में निर्माण किया जाए और फिर इसका इस्तेमाल इन ड्रोनों में किया जाए। पर वहीं पे दोस्तों, ड्रोनों में कितने संख्या में ऐसे इंडिजीनियस कंटेंट का इस्तेमाल किया जाएगा, यही फिलहाल नेगोशिएशन का बात बना हुआ है। लेकिन दोस्तों, मेरा मानना यह है कि शायद अब ये नेगोशिएशन में और इंतजार करना ना पड़े या फिर ये जो नेगोशिएशन है ये शायद अब संपूर्ण हो चुका होगा। जबकि वहीं पे दोस्तों, ये 15 से 20 परसेंट अगर इंडिजीनियस कंटेंट बनाने का मौका भारत को मिलता है तो इससे कम से कम 15 से 20 परसेंट टेक्नोलॉजी भारत के पास होगा, जो भारत अपने खुद के ड्रोनों के डेवलपमेंट के दरमियान इस्तेमाल कर सकेगा। हालांकि ये टेक्नोलॉजी अगर डायरेक्टली इस्तेमाल नहीं भी होता है तब भी जो वर्कफोर्स तैयार होगा या फिर जो एक्सपीरियंस भारत के पास आएगा वो एक्सपीरियंस भारत अपने ड्रोनों के डेवलपमेंट में आसानी से इस्तेमाल कर सकेगा। अब दोस्तों, इन ड्रोनों को लेके आपको ये भी बता दूं कि इन ड्रोनों में टोटल दो अलग अलग श्रेणी का ड्रोन भारत के द्वारा खरीदा गया है, जिनमें नेवी के लिए खरीदे गए ड्रोनों को M Q nine B Sea Guardian कहा जाता है, जो कि हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग एंड्योरेंस श्रेणी के एक ऐसा ड्रोन है जो रिकॉनेसेंस, सर्वेलेंस और साथ ही साथ आर्म्ड रिकॉनेसेंस में भी इस्तेमाल हो सकता है। जबकि इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स को जो 16 ड्रोन मिलेगा वो M Q nine B Sky Guardian drone है, मतलब रिफर के एडवांस वर्जन जो कि हर समय हथियारों से लैस रहेगा। अब रिपोर्ट में दोस्तों ये भी दावा किया जा रहा है कि खाली ड्रोनों को ही परचेज नहीं किया गया है, बल्कि ड्रोनों के साथ साथ भारत के द्वारा इसमें इस्तेमाल होने वाले कुछ हथियारों को भी परचेज किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों, इससे पहले भारत अपने बेड़े में इजरायली आर्म्ड ड्रोनों को शामिल करके ये साबित कर चुका है कि भारत के पास केवल मात्र अमेरिका ही ऑप्शन नहीं है, बल्कि अमेरिका के साथ अन्य ऑप्शन भी है। जबकि दूसरी तरफ भारत खुद अपने ड्रोनों को भी डेवलप कर रहा है, जिनमें loyal wingman, stealth drone, even कई तरीके के आर्म्ड ड्रोन भी शामिल है, जो आने वाले समय में भारत को आत्मनिर्भर बनाएगा। लेकिन इससे पहले के जो गैप है उसे अब एम क्यू नाइन जैसे खतरनाक तरीन ड्रोनों के द्वारा पूरा किया जाएगा। तो दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के द्वारा जो project 18 के अंतर्गत डिस्ट्रॉयरों को बनाया जा रहा है, ये indian navy के ताकत को कितना गुना बढ़ा सकता है? कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों, आज की इस वीडियो को यही पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।